जिस तरह से हमने जो ट्वीट को ट्रेंड कराया था कि NEET postpone, JEE postpone, और जिस तरह से हमने काफ़ी सारे पिटिशंस फाइल करे थे, उसी के अकॉर्डिंगली अब गवर्नमेंट पे प्रेशर बन रहा है और वो हमें साफ दिख रहा है इन न्यूज़ आर्टिकल्स में। ये न्यूज़ आर्टिकल्स मैंने आपके लिए कलेक्ट करे हैं और मैं आपको एक एक, एक करके बताऊंगा कि किस तरह से जो है काफ़ी ज़्यादा एक पुख्ता सबूत आ रहा है हमारे सामने कि किस तरह से गवर्नमेंट पर प्रेशर बन रहा है और अलग अलग जगह पे अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे वो दिख रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ सी बी एस ई की जो न्यूज़ है। सी बी एस ई और आई सी एस ई स्कूल्स के जो बच्चे हैं, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में जो बच्चे होते हैं, काफ़ी ज़्यादा लैक्स ऑफ बच्चे होते हैं, तो इन लोग के जो बच्चे हैं और उनके जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा वरीड है अभी उनकी हेल्थ को लेके। और इसी के दौरान जो है सी बी एस ई स्कूल्स और आई सी एस ई स्कूल्स जो दिल्ली और महाराष्ट्र में लोकेटेड हैं, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा केसेस है कोरोना के, आपको पता होगा। तो यहीं पर जो है काफ़ी सारे स्कूल्स ने जो है पिटीशन दायर करा है सुप्रीम कोर्ट में और वो लोग कह रहे हैं कि किसी भी तरह से जो है सी बी एस ई स्कूल्स को जो है और जो आई सी एस ई स्कूल की एग्ज़ाम है उसे पोस्टपोन करा जाए। तो ये अगर हो जाता है सी बी एस ई स्कूल में काफ़ी ज़्यादा लाइकली लग रहा है कि ये जो होने वाला है और काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि सी बी एस ई स्कूल्स और आई सी एस ई स्कूल्स के जो एग्ज़ाम्स है उसे पोस्टपोन करा जाए। और अगर ये डिसीजन हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि नीट और जेई भी पोस्टपोन हो जाए। आपको बता दूं कि तेरह हज़ार से चौदह हज़ार सेंटर बना चुकी है गवर्नमेंट अभी C B S E schools के लिए, फिर भी जो है इनफ स्पेस नहीं मिल पा रहा है बच्चों को बैठाने के लिए और बच्चों को किस तरह मैनेज करा जाएगा। और इसी के दौरान जो है हमारे पेरेंट्स और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों ने मिलकर जो है पिटीशन फाइल करा है। दूसरी न्यूज़ मैं आपको बताता हूँ तो जिस तरह से हमारे एच आर डी मिनिस्टर ने अभी अभी जो इंटरव्यू दिया था बेनेट यूनिवर्सिटी के साथ, आप यहाँ पे देख सकते हैं बेनेट यूनिवर्सिटी। और ये जो न्यूज़ है ये मैं आपको बता दूँ टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़ है, तेरह जून की ये न्यूज़ है, अभी की जो न्यूज़ आ रही है। और ये मैं आपको बता दूं कि ये जो न्यूज़ है इसमें एच आर डी मिनिस्टर ने कहा है कि किसी भी तरह से हम जो है लाइफ को रिस्क नहीं होने देंगे और हम स्टूडेंट्स के साथ खड़े हैं, किसी भी तरह से हम लोग जो है स्टूडेंट्स के साथ खड़े हैं और उनकी सेफ्टी हमारे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी है। और इसी के दौरान जो है मैं आपको बता दूं कि हमारे जो एन टी ए डायरेक्टर हैं, जो विनीत जोशी जो डायरेक्टर है, उन्होंने भी कहा था कि फिंगर क्रॉस करके हम लोग बैठे हुए फिंगर क्रॉस, और उन्होंने कहा था कि नीट और जेई अगर करवाना चाहे तो हम लोग पोस्टपोन भी करवा देंगे, पर किसी भी तरह की अगर क्रिटिकल कंडीशन आती तभी ये चीज़ हो पाएगी। तो अभी किसी भी तरह से जो है बच्चों के और पेरेंट्स के दिमाग में जो डाउट चल रहा था कि Neet Postpone होगा या फिर नहीं होगा, तो गवर्नमेंट के दिमाग में भी यही डाउट है और वो लोग अभी ऑब्जर्व कर रहे हैं सिचुएशन को, किस तरह से सिचुएशन बनती है। दूसरी तीसरी न्यूज़ जो आपको बताना चाहता हूँ वो है cancel C A and C S exams. तो ये जो एग्ज़ाम जो कैंसिलिंग का जो चल रहा है इसमें दो एग्ज़ाम्स होती है सी ए में, आपको बता दूँ मैं तो। दूसरी जो एग्ज़ाम होती है वो दिसंबर से नवंबर के बीच में, नवंबर दिसंबर के बीच में होती है। तो दोनों एग्ज़ाम्स को मर्ज करने की बातें चल रही है, दो अटैम्प्ट्स होते हैं इसमें, तो दोनों एग्ज़ाम को मर्ज करके एक ही एग्ज़ाम कराने की बात चल रही है। तो back of the mind government की यही चल रहा है कि किसी भी तरह से ज़्यादातर एग्ज़ाम्स को जो है हम पोस्टपोन करें और ताकि जो है सेफली और कंफर्टेबली एग्ज़ाम दिलाई जी दिलाई जा सके। और फोर्थ फोर्थ जो न्यूज़ आर्टिकल है वो लोकमत न्यूज़ आर्टिकल है, जो आपको पता ही होगा, जो पब्लिश हो चुका है। ये पहले हिंदी में पब्लिश हुआ था, अब इंग्लिश में भी आ चुका है। और इस न्यूज़ के अकॉर्डिंगली इनके जो सोर्सेज है लोकमत न्यूज़ के, काफ़ी बड़ा न्यूज़पेपर है महाराष्ट्र का, ये आपको पता होगा। तो लोकमत जो न्यूज़पेपर है, कल मैंने इस पर वीडियो भी डाला था कि वेरिफिकेशन कैसे कर सकते हैं किसी भी वेबसाइट का, तो हमने इसे वेरीफाई करा था कि ये एक जेन्युइन वेबसाइट है।
और यहाँ पर जो है ये लोग कह रहे हैं कि जेईई मेन और जो नीट है उसे बिल्कुल पोस्टपोन करा जा, जा सकता है। इनके जो सोर्सेस है और इनके जो गुप्त सोर्सेस है उनसे इनको पता चला है कि किसी भी तरह से जो है सी बी एस ई ने जो है डिसाइड करा है कि जेईई मेन और जो नीट है उसे पोस्टपोन करा जाएगा। तो इन सब न्यूज़ आर्टिकल्स को मैं देख के यही कह सकता हूँ कि जो गवर्नमेंट के माइंड में अभी चल रहा है कि जिस तरह से भी हम जो है सेफली और कंफर्टेबली जो एग्ज़ाम कंडक्ट करा कराया जा सके। और जितने भी यार मैं आपको बताऊं कि कितनी भी पिटिशंस फाइल हुई थी उन सब के रिजल्ट सुप्रीम कोर्ट को देने होते हैं सात दिनों में। तो सात दिन अभी आने वाले हैं, या तो फिर आज या फिर कल में किसी भी तरह का डिसीजन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं पोस्टपोन को लेकर के। तो बने रहिए इस चैनल के साथ, मैं आपको सारी सारी की सारी न्यूज़ जो है देने की कोशिश करूंगा इस चैनल पे। तो thank you very much ये वीडियो यार लास्ट तक देखने के लिए। आपको एक तरह से आइडिया लग गया होगा किस तरह से गवर्नमेंट के माइंड में चल रहा है और उनके माइंड में कुछ हलचल हुई है जो हमने मचाई थी उस दिन ट्वीट करके। और मैं आपसे यही कहूँगा कि आप ट्वीट करते रहिए, तभी जो है उसे उस हलचल को हम बनाए रख सकते हैं और उस जो है मोमेंट को चलते रहना चाहिए। Thank you very much.